सारण जिले के डेरनी थाना अंतर्गत सुतिहार बाजार में दिन दहाड़े गैरेज संचालक की हत्या मामले का उद्भेदन के लिए एसपी डॉक्टर गौरव मंगला ने डॉग स्क्वाड एवं एफएसएल टीम की मदद ली है। घटना के बाद डॉग स्क्वाड टीम एवं एफएसएल की टीम घटना स्थल पर पहुंच जांच पड़ताल शुरू किया। डॉग स्क्वाड की टीम ने हत्या वाले स्थान पर डॉग को ले जाकर उसे सुंघाया, जिसके बाद डॉग एवं एक तरफ दौड़ा, लेकिन कोई सार्थक निष्कर्ष नहीं निकल पाया है। एफएसएल की टीम ने घटना स्थल से सैंपल कलेक्ट किया। जिला प्रशासन इस हत्या मामले की गुत्थी सुलझाने में पूरी तरह से लगी हुई है। सबकी निगाहें अब वह पुलिस के अगले कदम पर टिकी हुई है कि पुलिस कितनी जल्द इस मामले का उद्भेदन कर अपराधियों को पकड़ती है। विदित हो कि आज सुबह डेरनी थाना अंतर्गत सुतिहार बाजार के समीप बेखौफ अपराधियों ने भेल्दी थाना क्षेत्र के शोभापुर रामचक गांव निवासी बनारस राय के 46 वर्षीय पुत्र दिलीप राय की हत्या गोली मारकर उसके गैरेज के समीप ही कर दी है। उसकी हत्या के बाद जहां परिवार वालों में कोहराम मचा हुआ है, वहीं सूचना के बाद मौके पर पहुंची डेरनी थाना पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए छपरा सदर अस्पताल भेजा, जहां शव का पोस्टमार्टम कराए जाने के बाद उसे परिवार वालों को सौंप दिया गया। रिपोर्ट Hulchal News 24 छपरा से रंजीता गुप्ता।